Hello friends, welcome to our channel Being Doctor. तो देखिए गाइस, हम लोग बात कर रहे थे तत्पुरुष समास के बारे में और हमने व्यधिकरण तत्पुरुष समास जो कि समास का एक भाग है तत्पुरुष समास का, वो हमने देख लिया है। ठीक है, आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है समानाधिकरण तत्पुरुष समास। मैंने समानाधिकरण तत्पुरुष समास क्या है वो आपको बता दिया है पिछले वीडियो में। अगर किसी को नहीं समझ आया तो आप पिछला वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक नोटबुक ले और मेरे साथ साथ लिखते हुए चलिए, ताकि आपके क्या हो जाएंगे, नोट्स भी बन जाएंगे और आपको पेपर के टाइम पे इधर उधर भागना भी नहीं पड़ेगा। तो चलिए बात करते हैं समानाधिकरण तत्पुरुष समास। तो समानाधिकरण तत्पुरुष समास में मैंने आपको बताना है आज कर्मधारय समास और व्दिगु समास। ठीक है, तो देखिए कर्मधारय समास क्या होता है वो हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले कर्मधारय समास में सूत्र आता है तत्पुरुषः समानाधिकरणः कर्मधारयः। ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है, इस समास में पूर्व पद और उत्तर पद में एक ही विभक्ति होती है। ठीक है, इसी को क्या कहते हैं, कर्मधारय समास या फिर समानाधिकरण तत्पुरुष समास कहते हैं। ठीक है, अगला है कर्मधारय समास का पहला शब्द और दूसरा शब्द क्या हो सकता है। जैसे देखिए यहाँ पे पहला शब्द हो सकता है विशेषण, दूसरा हो सकता है संज्ञा, या तो दोनों संज्ञा होंगे या फिर दोनों विशेषण होंगे। ठीक है, ये हो सकता है। फिर अगला बताया गया है कि एक उदाहरण बताया गया, देखिए यहाँ पे नीचे, कृष्ण च असो सर्प च, तो क्या हो गया समास पद इसका, कृष्ण सर्प। ठीक है, ये सारा विग्रह है और ये समास पद हो गया। अगला जो सूत्र बताया गया है कर्मधारय समास में वो है, देखिए यहाँ पे विशेषण विशेष विशेषण शय बहुलम। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, इस समास में लक्षण बताए गए हैं कर्मधारय समास के। जैसे कि पूर्व पद में कौन सा होगा, विशेषण होगा, और उत्तर पद में विशेष्य। ठीक है, तो ये होगा, तो इसी से क्या हो जाएगा हमारा कर्मधारय समास जो है वो बन जाएगा। उदाहरण के तौर पे आप लोग देख लेते हैं शुक्ल पटः, तो शुक्ल च असो पट च। एक और देख लेते हैं उदाहरण, महाराज। महाराज मतलब देखिए यहाँ पे क्या विग्रह किया गया, महान च असो राजा च। ठीक है, मतलब जो राजा महान है, तो ये हो गया आपका कर्मधारय समास। क्या बोला मैंने, पूर्व पद में विशेषण और उत्तर पद में विषय। ठीक है, अगला देखिए यहाँ पे आप, अगला है व्दिगु समास। ठीक है, व्दिगु समास भी एक प्रकार ही है तत्पुरुष समास का। ठीक है, कर्मधारय समास और व्दिगु समास में बढ़ जाता है, तो दूसरा है व्दिगु समास। व्दिगु समास में क्या होता है, पूर्व पद में जब संख्यावाचक पद आता है, पूर्व पद मतलब आगे लगने वाला पद में जब संख्यावाचक पद आता है, यह समास हमें लोक तथा अलग वस्तुओं की जानकारी देता है। ठीक है, ये क्या समास करता है, हमें लोक तथा अलग वस्तुओं की जानकारी देता है, तो इसे क्या बोल दिया, व्दिगु समास बोल दिया। उदाहरण के तौर पे यहाँ पे देखिए पंचवटी, पंचना वटी वटानाम समाहार, मतलब क्या है, पंचवटियों का समाहार जो है वो पंचवटी हो गया, ठीक है। मतलब संख्या, संख्या बताता है, इस समास को क्या बोल दिया हमने, द्विगु समास बोल दिया, ठीक है। अगला देख लेते हैं। ठीक है, तत्पुरुष समास तो अब खत्म हो चुका है। तत्पुरुष समास खत्म करने के बाद हम लोग पढ़ रहे हैं बहुव्रीहि समास, ठीक है। तो बहुव्रीहि समास में सबसे पहला जो है वो आपको देखना है यहाँ पे अन्य पदार्थ प्रधान बहुव्रीहि, ठीक है। तो ये उसकी व्याख्या हो गई। अब पहला सूत्र है अनेकमन्य पदार्थ, ठीक है। तो इस सूत्र में प्रथम विभक्ति पदों का परस्पर में जुड़ना, क्या होता है, प्रथम जो विभक्ति होती, प्रथम जो पद होते हैं उसका प्रथम विभक्ति होके आपस में जुड़ना ही क्या कहलाता है, वो कहलाता है बहुव्रीहि समास का जो पहला सूत्र है वो बताता है, ठीक है। प्रथमांत पदों का अन्य पद के अर्थ में समास होता है, मतलब प्रथम और अंत, अंत का जो पद है उससे क्या होता है, उसमें विभक्ति होके जो है अन्य पद के साथ वो अन्य पद के अर्थ के साथ वो समास बनाता है। मतलब थोड़ा सा ये देखिएगा गाइस, आप दो शब्द मिलकर किसी अन्य पद के विशेषण होते हैं, यही क्या कहलाता है, अनेक मन्य पदार्थ है, ठीक है। उदाहरण के तौर पे देखिए यहाँ पे पीताम्बर, पितानी अंबरानी यस्य सह, ठीक है। तो ये हो गया आपका समास पद पीताम्बर, उदाहरण हो गया इसका। अगला जो है वो निष्ठा है, ठीक है। दूसरा सूत्र जो बोला गया बहुव्रीहि समास में निष्ठा, इस सूत्र में पूर्व पद एंडिंग वर्ड जो है आपका वो कत प्रत्यय और कत्वतु प्रत्यय का समावेश है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ निष्ठा संज्ञा प्राप्त होती है इस सूत्र को, ठीक है। इस सूत्र जो है उसमें निष्ठा संज्ञा प्राप्त होती है। उदाहरण के तौर पे देखती है युक्त योग युक्त योगो युक्तो एन सह, तो ये क्या हो गया आपका, ये हो गया निष्ठा जो है समास बहुव्रीहि में हो गया, ठीक है। तो गाइज अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। आगे हम लोग अगला समास देखेंगे। Thank you.